अगर आपका दो लाख का अमाउंट है, क्लेम किया जा रहा है 125 तीन में, तो उसका 10 परसेंट जो है ना वो उसका स्टाम्प ड्यूटी, वो भी एप्लीकेशन एक साल के लिए वैलिड होगी। ऐसा नहीं है कि आप कंटिन्यूअस आप उसको चलाते हैं, लेकिन फिर भी पत्नियों के केस में क्या होता है, वसूली का जो प्रार्थना पत्र होता है ना वो चार चार पांच पांच साल दस दस साल का इकट्ठा कर लेती है। करने के बाद में वो क्लेम करती है कि साहब पति से ये दिलाया जाए। अब पति ऐसी स्थिति में कहां से लेके। नमस्ते भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त एडवोकेट Brahamdatt Agra से। आज हम बात करेंगे कि Crpc 125 तीन में जो रिकवरी के लिए जो परिवाद दाखिल किया जाता है, जो एप्लीकेशन दाखिल की जाती है कि साहब मुझे इतना रुपए मेरा वसूली का बनता है, ये वसूल कराया जाए, उसमें आपकी पत्नी जो है ना किस तरीके की गलती करती है और इस गलती के आधार पे ना ये वसूली जो है रद्द की जा सकती है। मैंने 125 Crpc पर बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं जिसमें कि मैंने बताया कि एक पक्षी आदेश है उसको कैसे रद्द कराना है, वसूली को कैसे रद्द कराना है, वारंट को कैसे रद्द कराना है, सम्मन प्रोसीजर को हमें कैसे चैलेंज करना है, ये बहुत सारी चीजें हमने बता रखी है। आज हम अपने वीडियो में ऐसी चीज आपको बताएंगे जो आपको किसी ने नहीं बताई होगी, जो कानून के दायरे में है और कानून के अंतर्गत लिखा हुआ और स्पष्ट है। आप लोग अगर ये वीडियो अंत तक देखेंगे तो आपको वीडियो समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। बहुत से लोग गलतियां कर देते हैं और इन चीजों को नजरअंदाज कर देते हैं और उनको समझ में नहीं आता कि गलती होने के बावजूद भी आपको पैसा देना पड़ रहा है, पुलिस आपके पीछे लगी हुई है। अभी हाल ही एक मामला मेरे पास में आया, अदालत ने रिकवरी वारंट के लिए आदेश किया। उस रिकवरी वारंट में उस जगह की संपत्ति को कुर्क करने का आदेश था जिस जगह पर वो बंदा ना तो कभी गया, ना उसके नाम पर कोई संपत्ति थी और ना ही उसने वो जगह कभी देखी थी। Agra में बंदा रहता है, पति Agra में रहता है और आदेश कोर्ट कर रही है कि नई दिल्ली में जो उसकी संपत्ति है उसको, जंगम संपत्ति है उसको कुड़क किया जाए, नीलाम किया जाए और उससे पैसा वसूली की जाए। तो इस तरीके की बहुत सारी ऐसी गलतियां होती हैं जो हम लोग नकार देते हैं, हम लोग देख नहीं पाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अंत तक देखें और चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें। मैं फिजूल की बातें बिल्कुल भी नहीं करता हूं और ना मैं जजमेंट्स की ज्यादा बात करता हूं। मैं सिर्फ उन्हीं पॉइंटों पर बात करता हूं जो आपके लिए और आपके परिवार के लिए फायदेमंद हो, जो आपको बचा सके।
शायद यही एक वजह है कि हमारा चैनल जो है ना वो ग्रो नहीं कर रहा है और आप लोग है ना हमें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। हमें थोड़ा सा समय जब भी मिलता है तो हम कोशिश करते हैं कि ऐसी जानकारी आप लोगों तक पहुंचाई जाए जो आप लोगों के लिए फायदेमंद हो। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, लोगों तक शेयर करें, क्योंकि मेरा जो इंटेंशन है ना वो बिल्कुल क्लियर है। जिस तरीके की पीड़ाएँ मैंने अपने व्यक्तिगत जीवन में महसूस की हैं, जिन चीजों से मैं जूझा हूँ, उन्हीं सारी चीजों को देखते हुए, उन सारी चीजों को महसूस करते हुए मैं आप लोगों के लिए समय निकालकर ये वीडियो बनाता हूँ, ताकि कि जो लोग ये कहते हैं कि Brahamdatt जो है वो पैसा लेता है, मैं आज प्रोफेशन में हूँ और इस प्रोफेशन में आने के बाद में हम कोई दूसरा काम भी नहीं कर सकते हैं। सुबह से शाम तक लोगों के फोन कॉल्स परेशान हो जाते हैं, इसलिए हमने एक बाउंडेशन रखी हुई है। हम आपको ज्ञान में फ्री दे सकते हैं, लेकिन ज्ञान फ्री में दे सकते हैं, लेकिन समय फ्री में नहीं दे सकते। और जब भी किसी बंदे से बात होती है तो कम से कम आधा घंटा, एक घंटा और कंटिन्यू बात होती रहती है। इसलिए मैंने सोचा कि कॉल का जो कंसल्टेशन है वो पाँच सौ रुपए का मैंने रखा है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो पेपर भेज देते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो हमसे मिलने आते हैं, उनका सिर्फ काम ये होता है कि यहाँ से सलाह लेनी, वहाँ से सलाह लेनी, वहाँ से सलाह लेनी, वहाँ से सलाह लेनी। यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो विधिक सलाह देते हैं, लेकिन मेरा काम सिर्फ ये है कि मैं जो भी करता हूँ सामने से करता हूँ। मैं अगर कंसल्टेशन फीस ले रहा हूँ तो आपसे सामने से बोल कर ले रहा हूँ। मैं फ्री के नाम पे आपके साथ में किसी भी तरीके की कोई धोखाधड़ी नहीं करना चाहता। काफी लोग मैंने देखे हैं कि लोग कहते हैं कि मैं फ्री काम कर रहा हूँ, फ्री सलाह दे रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, लेकिन उनको पैकेज के नाम पे, जजमेंट्स के पैकेज के नाम पे उनसे पैसे वसूले जाते हैं और वो लोग बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं। मेरी स्थिति कल भी वैसी थी और आज भी वैसी स्थिति है, कोई ज्यादा सुधार नहीं हुआ है। अगर आपको हकीकत देखनी है तो आप लोग हमारे निवास पर आ सकते हैं, हम आपको दिखा सकते हैं। इसलिए आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है। अब आते हैं वीडियो पर कि 125 के तहत में जब कोई वसूली की जाती है ना, तो हम क्या करते हैं, हमारे दिमाग में एक चीज बहुत अच्छी तरीके से डाल दी जाती है, भैया आपकी पत्नी है वो आपको भरण पोषण देना पड़ेगा। ये फर्स्ट लाइन होती है कि आपकी पत्नी है, और जहाँ आपके सामने बैठ के ये बोला जाता है कि आपकी पत्नी है, आपको भरण पोषण देना पड़ेगा, तो वहाँ क्या होता है, हमारा मोरल जो है ना डाउन हो जाता है।
लेकिन भरण पोषण देना पड़ेगा, हम भरण पोषण करने के लिए तैयार हैं, लेकिन किस आधार पे? आखिर में सत्यता तो होनी चाहिए कि अगर पत्नी ने यह कह दिया कि पति एक लाख रुपए महीना कमा रहा है, उसकी इतनी भूमि है, ये है, और पति के नाम वास्तव में कुछ भी नहीं है, तो ये तो गलत हो जाता है ना। यहां पे न्याय नहीं हो रहा है, यहां पे सिर्फ एक पक्ष का बचाव करते हुए दूसरे पक्ष को पीड़ित किया जा रहा है। भरण पोषण करने से कौन मना करता है? कोई मना नहीं करता, लेकिन सत्यता होनी चाहिए, साक्ष्य होनी चाहिए। अगर आप किसी चीज को क्लेम कर रहे हैं तो उसमें साक्ष्य होनी चाहिए, सत्यता होनी चाहिए, सच्चाई झलकनी चाहिए। आमतौर पर देखें कि जो महिलाएं क्या करती हैं कि पतियों को परेशान करने के लिए उनको लगता है कि हमारे बोलने से सारी चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी और हमारे बोलने से जो हमारा जो पति है वो जेल भी जाएगा, उसको फांसी चढ़ जाएगी, ये सब हो जाएगा। ऐसी चीजें उसके दिमाग में आती हैं कि हमने जैसे ही शादी की है, पति का आधा शरीर हमारा हो गया, आधा पैसा हमारा हो गया, आधी संपत्ति हो गई, आधी नौकरी हो गई, सब कुछ। यहां तक कि मैंने महिलाओं को देखा है कि लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं ना, उनको परेशान करने के लिए इतना टॉर्चर किया जाता है कि किसी तरीके से उनकी सर्विस में अपना नाम दर्ज करवा के उस पति को ही हिल्ले लगा दिया जाए और नौकरी मिल जाए। ऐसे भी केसेस मैंने देखे हैं, बेचारे परेशान हैं। ऐसी स्थिति में अगर ये कहा जाएगा कि नहीं आपको भरण पोषण करना है, आपकी पत्नी है, तो यहां वाजिब नहीं है, यहां न्याय होना चाहिए। जब बात न्याय की आती है ना पुरुषों के साथ में, तो बहुत सारे ऐसे एनजीओ बने हुए हैं, बहुत सारे। मैंने आज तक पिछले तेरह सालों में कभी भी किसी को किसी की मदद करते हुए नहीं देखा है। एक समय जब 2013 की बात है, जब मैं परेशान था, मैं पीड़ित था, तब मैंने भी बहुत लोगों से सलाह मांगी थी। मैंने फिर खुद को, अपने आप को सक्षम बनाया, इन चीजों से हट गया, स्थिति खराब होती चली गई। फिर आप जैसे भाइयों ने मेरा सपोर्ट किया और आज उसी सपोर्ट की वजह से आज हम आप लोगों के सामने खुल के अपनी बात रख पाते हैं। अगर आप लोग मेरी मदद करेंगे ना तो हम आपकी जरूर मदद करेंगे। अब बात यह आ जाती है कि पत्नी लिखा तो देती है, एक पच्चीस साक्ष्य भी हो जाता है, सम्मन भी हो जाता है, सारे प्रोसीजर जो हैं अगर आप देखोगे ना तो सारे प्रोसीजर गलत हो जाते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, हम गौर नहीं करते। हमें यह सिखाया जाता है भैया कोई सम्मन आ जाएगा, सम्मन मत लेना। आखिर कब तक सम्मन नहीं लोगे आप? एक सम्मन नहीं लोगे, दो नहीं लोगे, तीन नहीं लोगे, चार नहीं लोगे। आपने एक सम्मन डिनाई कर दिया, दूसरा सम्मन डिनाई कर दिया, तीसरा सम्मन डिनाई कर दिया। जिस सम्मन आदेश को आपके पास में चैलेंज करने का समय था वो समय आपने वाजिब निकाल दिया।
क्योंकि नीचे कोई भी आदेश होता है निचली अदालत में, ऊपरी अदालत में जाने के लिए हमें तीस दिन का समय होता है, जैसा कि मियाद अधिनियम जो लिमिटेशन एक्ट जो है ना वो कहती है। जब आपका एक सम्मान आया, आपने उसको डिनाई कर दिया कि भैया लेना ही नहीं है, आपको सलाह दी जाती भैया लेना मत, ये वो हो जाएगा सब फलाना ठिकाना, ठीक है, हमें जानकारी नहीं होती है। दूसरा सम्मान आता है, वो भी ये दिखा दिया जाता है भैया ठीक। तीसरा, तब तक जो हमारा लिमिटेशन पीरियड जो होता है वो निकल जाता है। भाई एटलीस्ट आपको अदालत के अंदर जाना तो है ही है, आज नहीं जाओगे कल जाओगे, कल नहीं जाओगे परसों जाओगे, जब आदेश हो जाएगा तब जाओगे, नहीं जाओगे तो पुलिस उठा के तुम्हें ले जाएगी, तब जाओगे, जाना तो पड़ेगा, ऐसा तो है नहीं कि जाना नहीं पड़ेगा। तो फिर हमारे पास में जो लीगल रेमेडी है ना, उन सारी चीजों को नजरअंदाज क्यों किया जाए? तो यहाँ पे सबसे बड़ी चूक हो जाती है पति की तरफ से कि भैया सम्मन प्रोसेस को हम लोग नजरअंदाज कर देते हैं, और जब तक हमें उसकी जानकारी होती है, जब तक हम लेते हैं, तब तक हमारा लिमिटेशन पीरियड जो है ना वो भी खत्म हो जाता है। अब वहाँ से केस चालू हो जाता है, कॉपी रिसीव करी जाती है, सारी चीजें होती है। हमने आपको बताया कि रजनीश वर्सेस नेहा के एफिडेविट में क्या-क्या गलती की जाती है। उसमें स्पष्ट तरीके से यह कहा गया है कि आप किसी भी तरीके की अगर एफिडेविट में काट छांट करेंगे तो वो पूरा कंटेम्प्ट का दायरा है। अगर आपको कोई मॉडिफिकेशन करना है, कोई काट छांट करनी है उस एफिडेविट में, तो आपको निचली अदालत से या शीर्ष अदालत से आपको बाकायदा परमिशन लेनी पड़ेगी। जो फॉर्मेट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो जारी किए हैं उन्हीं फॉर्मेट को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। देखने में आया है कि चार पन्ने का कोई लगा देता है, कोई दस पन्ने का लगा देता है, कोई एक अनिक्षर लगा देता है, कोई दो अनिक्षर लगा देता है, कोई तीन अनिक्षर लगा देता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने तीन अनिक्षर जारी किए और तीनों का ओथ होना बहुत जरूरी है। फिर मैंने इसके बारे में बताया कि 4 नवंबर 2020 को ये ऑर्डर आया था, उसके अगले दिन से ही कॉम्प्लायंस किया जाना बहुत जरूरी था। ऐसे स्टेज पे जब केस नया पेंडिंग हो, अगर कोई केस पेंडिंग है तो उसको तत्काल प्रभाव कैसे लगाना जाना चाहिए, अगर कोई नया केस फाइल किया जा रहा है तो उस केस के साथ में। लेकिन आमतौर पे देखा है ना कि जब कोई एक पक्षी आदेश पारित किया जाता है ना, तभी कोर्ट कहती है भैया आप अपना रजनीश वर्सेस नेहा। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे पूरा कंटेम्प्ट का प्रोसेस हो जाता है। अब मैंने तो आपको वीडियो में बता दी सारी चीजें, लोग देखने लगे, खगालने लगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेरी चीजों को कॉपी करके वीडियो बनाने लगे हैं। खैर कोई फर्क नहीं पड़ता, ज्ञान बांटने से पड़ता, और ये अच्छी बात है, मैं अप्रिशिएट करता हूं कि जितने से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचे, चाहे मेरे माध्यम से पहुंचे या किसी के माध्यम से पहुंचे, जो इंटेंशन है वो क्लियर है।
परिवार बचना चाहिए, पति बचना चाहिए, लड़का बचना चाहिए, किसी का किसी का बेटा बचना चाहिए, किसी का भाई बचना चाहिए। और हमें कोई फर्क भी नहीं पड़ता। मेन काम जो होता है ना, वो होता है ड्राफ्टिंग का। हम कितनी भी आपको धाराएँ बता दें, कितना भी कुछ भी बता दें, जब तक आपकी ड्राफ्टिंग उसके मुताबिक नहीं होगी तब तक आपको रिलीफ नहीं मिल सकता। खूब धाराएँ समझ लो, खूब कुछ भी कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और कभी-कभी क्या होता है कि इंटरप्रिटेशन करने में भी दिक्कतें आ जाती हैं लोगों को। तीसरी बात, <coughs> कोई एक पक्षीय आदेश पारित हो गया, सबसे मेन बात बता रहा हूँ मैं अब, कोई पक्षीय आदेश पारित हो गया, FamilyCourt उन्नीस सौ चौरासी जो है ना, वो सिविल प्रक्रिया पर ही काम करती है, लेकिन FamilyCourt section 10 sub clause 1 ये कहती है कि CrpC का चैप्टर 9 जो है वो उसको छोड़कर बाकी की जो कार्रवाइयाँ हैं वो सिविल प्रोसीजर पे काम करेगी। यानी कि कोर्ट जो है वो सिविल प्रोसीजर पे है। यहाँ पे हम चाहें तो सीपीसी का यूज कर सकते हैं, लेकिन इतना कोई मैंडेटरी नहीं है क्योंकि भरण पोषण है, भरण पोषण का केस है, इसलिए CrpC यूज की जाती है ताकि कि पति को मजबूर किया जा सके भरण पोषण देने के लिए। अब वसूली आपका एक्सपार्टी आदेश हो जाता है आपके खिलाफ, <coughs> सॉरी, एक्सपार्टी आदेश हो जाता है आपके खिलाफ, तो आपको सलाह दी जाती है भैया एक काम करो 126 दो लगा दो CrpC. आप 126 दो जैसे ही आप लगाते हैं ना, तो अदालत क्या करती है, उसी आदेश को पुनः से जारी कर देती है, लेकिन उसमें दो लाइनें बीच में डाल देती है कि 126 दो के तहत में प्रार्थना पत्र दिया गया था, उसको अपास्त किया जा रहा है, सुना जा रहा है, एक्सपार्टी जो भी हो। लेकिन यहाँ पे मेन चीज है कि जो वसूली करी गई है, पत्नी को याद आया कि भैया मेरा आदेश हुआ था, अब आदेश में अब इतना तरह रकम बांधी गई थी, अब वो उसका वसूली कैसे कराए, तो वो क्या करती है, वो पैसे को इकट्ठा करती रहती है। 125 3 CrpC का प्रार्थना पत्र दाखिल करती है और उसमें कहती है कि साहब इतने इतने दिनांक को ऐसे ऐसे निर्णय हुआ था और निर्णय में इतना इतना रुपए प्रति माह के हिसाब से भरण पोषण अदायगी का बोला गया था, अभी तक अदायगी नहीं की गई है, आदेश की अवमानना की गई है, साहब इतना रुपए मेरा बनता है, वो हमारा वसूली कराया जाए। अदालत क्या करती है, उसको देखते ही सम्मन जारी कर देती है, पूछती है क्यों ना आपके खिलाफ में वसूली वारंट जारी किए जाए। अब जैसा कि मैंने FamilyCourt के बारे में बात करी कि FamilyCourt जो है वो सिविल प्रोसीजर पर चलती है, एक, एक सिविल न्यायालय की तरह काम करती है।
अब कोई भी सिविल वाद जब भी 125 तीन के तहत में प्रार्थना पत्र होगा ना तो, तो उसमें वसूली आएगी। वसूली साहब इतने इतने दिनांक से इतने इतने दिनांक तक इतना माह का पैसा भरना है हमारा, इसका वसूली कराए। जब भी कोई वसूली होती है, जब भी कोई कंपनसेशन होता है, डैमेज क्लेम होता है, तब न्यायालय की जिम्मेदारी बनती है कि जितने अमाउंट का जो क्लेम किया जा रहा है उस पे उसकी कोर्ट फीस जमा कराई जाए। समझ गए आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं? कोर्ट फीस अधिनियम जो है ना 1870 के हिसाब से, धारा 7 के हिसाब से यह कहा गया है कि, कि arrear of maintenance, damage of damage and claim compensation के लिए यदि कोई वाद न्यायालय में दाखिल किया जाता है तो उसमें जो क्लेम की गई जो राशि है ना, उसका 10% के हिसाब से उसका स्टाम्प न्यायालय में एक साल के लिए जमा किया जाएगा। ये जो प्रार्थना पत्र होगा वो एक साल के लिए वैलिड होगा, तब होगा जब कोर्ट स्टाम्प फीस उस क्लेम की गई अमाउंट पे जमा की जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं किया जाता है। डायरेक्ट वसूली वारंट जारी कर दिए जाते हैं। जो क्लेमेंट, यहां पे क्या हुआ है कि आपकी जो पत्नी ने जो क्लेम जो किया है ना 125 तीन के तहत में, यहां पे न्यायालय से स्टाम्प की चोरी कर ली है, प्रॉपर फीस जमा नहीं की है, इसलिए ये केस जो है ना उसी जगह पर रद्द होने लायक है। और यहां पर वसूली का आदेश न्यायालय नहीं कर सकता है, ये वसूली पूरी तरीके से गलत हो जाती है। इन द केस अगर ये फीस अगर जमा कर दी जाती है, अगर ये फीस जमा कर दी जाती है और उसके बाद वसूली वारंट जारी किए जाते हैं, तो मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी बनती है कि Crpc 421 के तहत में उस पर जुर्माना लगाते हुए वो अमाउंट जो है जो क्लेम किया गया है उस पर जुर्माना लगाते हुए उसको क्लेम किया जाए। तो यहां पे सबसे बड़ी जो फॉल्ट है ना, 99% केसेस में मैं बता सकता हूं कि मेंटेनेंस की जो रिकवरी के लिए जो एप्लीकेशन मूव की जाती है 125 तीन में, उसमें जो अमाउंट जो क्लेम किया जाता है उसमें उसका स्टाम्प ड्यूटी जो होता है ना वो जमा नहीं किया जाता है। अब लोग ये बोलेंगे कि नहीं भैया एक काम करते तो हैं, जब एप्लीकेशन लगाते तो उसमें कोर्ट फीस चिपका देते हैं, 10 रुपए, 15 रुपए, 50 रुपए जो भी होती है। भाई वो बाद के लिए है, जो प्रार्थना पत्र न्यायालय जा रहा है वो न्याय शुल्क है, न्याय शुल्क है वो उस एप्लीकेशन की शुल्क है जो उस पर चिपकाई जा रही है। लेकिन जो अमाउंट क्लेम किया जा रहा है ना उसके लिए न्यायालय को शुल्क अदा करना पड़ेगा, वो भी 10 टाइम्स।
अगर आपका दो लाख का अमाउंट है, क्लेम किया जा रहा है 125 तीन में, तो उसका 10 परसेंट जो है ना वो उसका स्टाम्प ड्यूटी, वो भी एप्लीकेशन एक साल के लिए वैलिड होगी। ऐसा नहीं है कि आप कंटिन्यूअस आप उसको चलाते जाएं। लेकिन फिर भी पत्नियों के केस में क्या होता है, वसूली का जो प्रार्थना पत्र होता है ना, वो चार चार पांच पांच साल दस दस साल का इकट्ठा कर लेती है। करने के बाद में वो क्लेम करती है कि साहब पति से ये दिलाया जाए। अब पति ऐसी स्थिति में कहां से लेके आएगा? अगर मेरी बात आपको समझ में आई हो ना तो आप कमेंट करके जरूर बताना, और अगर आप लोग हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसमें आप फायदा ले सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी की बात है। बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल्स बने हुए हैं जो आपको सलाह तो दे देंगे, आपको सेक्शन भी बता देंगे, सारी चीजें मैं खुल के बताता हूं। लेकिन मेन चीज आती है कि आप किस तरीके से आप इसको ड्राफ्ट लेके चल रहे हैं, किस तरीके से आप न्यायालय में अपने प्रार्थना पत्र को लगा रहे हैं। बहुत मैंने कुछ लोगों के केस में देखा कि मैंने ये कहा कि 125 तीन में जैसे ही कोई प्रार्थना पत्र जाता है वसूली के लिए तो उस पर अपना ऑब्जेक्शन फाइल करना चाहिए एफिडेविट के साथ में। तो लोग क्या करते हैं, क्योंकि चतुर बहुत है, क्योंकि उनको पैसा ही बचाना, फ्री में सलाह मिल रही है तो फ्री में सलाह मिल रही है तो कहीं से भी लेंगे। तो वो क्या करते हैं कि वो अपनी जो राम कहानी होती है, उनका जो रोना धोना होता है, वो पूरा उसमें एप्लीकेशन में लिख देते हैं। मैंने एक दो लोगों को समझाया, मैंने कहा भाई यहाँ पे जजमेंट हो चुका है, अब उस पर यह पूछा जा रहा है नोटिस में कि क्यों ना आपके खिलाफ में वसूली वारंट जारी किए जाए, ऐसा क्या कारण है कि आप भरण पोषण अदा नहीं कर रहे हैं। मैंने कहा उसमें टेक्निकल फॉल्ट देखने हैं, अपनी कहानी नहीं लिखनी है कि मेरे साथ में उसने क्या किया, कैसे किया, क्या नहीं किया। काफी लोगों ने गलती थी, कोर्ट क्या करती है उन्हीं चीजों को लेके उसको कैंसिल कर देती है। मैंने बताया था कि 44 एविडेंस एक्ट के तहत में किस तरीके से आप अपने वाद को उसी न्यायालय में सुनवाई के लिए लगवा सकते हैं। 125 का जो प्रार्थना पत्र जो भरण पोषण के लिए है उसका हम रिव्यू भी उसी अदालत में फाइल कर सकते हैं। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत अच्छा जजमेंट दिया था जो काफी वर्ष पुराना है। तो ऐसी चीजें हैं, अगर आप लोग हमारे कांटेक्ट में आते हैं, संपर्क में आते हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। अगर आप लोगों को लगता है कि हम आपके किसी काम आ सकते हैं तो आप लोग हमें डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं। आप हमारी मदद करेंगे। मैं आर्थिक रूप से पूरी तरीके से टूटा हुआ हूं, मुझे पैसे की जरूरत है, क्योंकि अब गृहस्थी हो गई है, बच्चे हैं, बड़े हो रहे हैं, अब पहले जैसा माहौल नहीं है। और आज की डेट में हम प्रोफेशन में हैं और हर चीज में, क्योंकि हम भी जब अदालतों में जाते हैं तो हमें भी पैसा देना पड़ता है। अगर आप फ्री के चक्कर में रहेंगे तो परेशान होते रहेंगे। ऐसे ही हमारे पास में एक दरोगा जी अभी आते थे, उनको मैं करीब एक साल से समझा रहा हूँ, उनके समझ में नहीं, उनको ये लगता था कि हम पुलिस विभाग में हैं तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, हम पुलिस विभाग में हैं तो हम जो चाहेंगे वो लड़की वालों का करवा देंगे। एक साल तक वो मजे लेते रहे, घूमते रहे, इधर उधर वकीलों के पास जाते रहे। अचानक आज के करीब एक महीने पहले क्या होता है, उनके खिलाफ में उनकी बहू एफ आई आर दर्ज करा देती है, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ चौवन सी, चार सौ अट्ठानवे <clears throat> सब में करा देती है। अब फिर हमारे पास आता है कि यार ये ऐसे ऐसे एफ आई आर दर्ज हो गई है, अब क्या करें। वो अपने आला अधिकारियों के पास में खूब चक्कर काट रहे हैं इस उम्मीद से कि हमें बचा लिया जाएगा। जब वो अपने ही थाने में गए ना, तो वहां का जो विवेचक है ना, उनसे कहता है हाथ इशारा करके पचास हजार चाहिए, है ना, तो उनका डिपार्टमेंट उनकी मदद नहीं करता। उसके बाद में किसी तरीके से हमसे दीवानी कचहरी Agra में मिले, तो हमसे मिलने से पहले वो कम से कम पांच वकीलों के पास बैठ चुके थे। सबसे उन्होंने सलाह मशवरा ली, सबका टाइम बर्बाद किया। उनको ये लगता है कि वो सरकारी नौकरी कर, कर रहे हैं और सामने वाले जो है ना, जो वकील लोग बैठे हैं, ये बिल्कुल फ्री बैठे हैं, इनके पास कोई काम नहीं है। दस लोगों के पास में वो बैठे, मैंने देखा ये चीज, मैंने कहा यार इस बंदे का आज से नहीं एक साल से इसका यही चल रहा है, जिंदगी भर इसने लोगों के साथ में अन्याय किया, लोगों को जेल भेजा, गलत पैसा कमाया, और आज यही बंदा आज हमारे सामने आज रोता है, परेशान होता है। और जब इसके पैसे की जब बात आती है ना, तो ये सलाह लेने के लिए इधर उधर। मैंने कहा कि मैंने कहा कि अंकल जी ये समय ऐसा ही होता है, आज आपको अपने पुराने कर्म याद आ रहे होंगे। मैंने स्पष्ट मना कर दिया कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, हम कोई ट्रायल करने वाली चीज नहीं है, आपकी समस्या है, कोशिश करेंगे कि आपको इन सारी चीजों से निकाला जाए। और मेरा हमेशा से ही ये इंटेंशन रहा है कि किसी भी तरीके से जो पुरुष है, उनके परिवार वाले हैं, जो उनके मां-बाप हैं, उनको निकाला जाए, उनको बचाया जाए। तो ऐसे बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जिनका काम होता है कि टाइम पास करना, इधर सलाह लेना, उधर सलाह लेना, उधर सलाह लेना। तो हमारे पास थोड़ा सा टाइम रहता है। आज अकेले बैठे हुए थे अपने बड़े बेटे के साथ में, तो सोचा कि ये जानकारी भी आप लोगों के बीच में साझा कर दें। बहुत लोग कहते होंगे कि ये पता नहीं कुछ भी वीडियो बनाता रहता है। भाई अगर आप समझदार हैं और मेरे वीडियो को अगर आप अच्छी तरीके से देख रहे हैं ना, तो आपको वो चीज मिल जाएगी जो आप लाखों रुपए खर्च करके भी ना समझ नहीं पाएंगे, पकड़ नहीं पाए होंगे अब तक। इसलिए मैं कह रहा हूं, मेरा सपोर्ट करो, हम आपका सपोर्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको इस विपदा से बताया जाए, बचाया जाए। धन्यवाद।